टू वीलर पर आप अपने बच्चों को बिठा कर कहीं ले जा रहे हैं तो यह जरूरी नियम भी जान लीजिए आने वाले वक्त में 9 महिने से 4 साल तक के बच्चों को भी दुपहिया वाहन पर सफर के दौरान हेलमेट जरूरी होगा परिबहन मंत्राले की ओर से कहा गया है कि अगले साल 15 फरवरी से 9 महिने से 4 साल तक के बच्चों के लिए हेलमिट के साथ ही सेफटी हॉर्ण्स वेल्ट पहनना भी जरूरी होगा इसके साथ ही जिस टू वीलेर पर 4 साल से कम ओम्र के बच्चे होंगे उसकी अधिक्तम रफतार 40 किलूमीटर परती घंटा की होगी इन नियमों का पालन नहीं करने पर 1000 उपे का जुर्माना और 3 महीने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस निलंबित करने का प्रापधान है वरतमान में भारत में सडक दुरगटनाओं में 4 साल से कम ओम्र के कितने बच्चों की मौत हुई है इसका कोई विशेश डाटा नहीं है सडक परिवहन और राजमान मंत्राले ने 15 फरवरी 2022 की अधिसूचना के माध्यम से CMBR 1989 के नियम 138 में संसोधन किया है और 4 साल से कम ओम्र के बच्चों के टू वेलर पर ले जाने के लिए सुरक्षा उपायों से संबंदेत मांदंड निर्धारित किये हैं बाइट चालक को 9 महिने से 4 साल के बच्चे को सीट के पीछे ले जाते समय से 50 हॉर्न्स का उपयोग करना होगा एक परकार से यह पहना जाना वाला बेल्ट होता है इसको पहनने के बाद टू वेलर से बच्चे के गिरने की संभावना नहीं रहेगी यह एड़िस्टिवल बेल्ट होता है और राइडर से बेल्ट बंधा होता है इस बेल्ट को बच्चा पहनता है और इसका एक हिसा टू विलर चलाने वाले के कमर से लॉक हो जाता है